Hello students, आज के इस वीडियो में हम Reading Comprehension के पार्ट थ्री में आ चुके हैं। पार्ट वन और टू में बहुत सी बातें हमने आपको बताई, किस प्रकार से व्हाट इज़ रीडिंग, रीडिंग क्या होती है, रीडिंग स्पीड कैसे बढ़ा सकते हैं, Unseen Comprehension को हम कैसे करेंगे, इसके बारे में छोटे-छोटे टिप्स आपको दिए। इस वीडियो में हम एक महत्वपूर्ण जानकारी आपको देने जा रहे हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। Types of reading text. अब आप देखते हैं कि जो पेपर होते हैं हमारे, चाहे वो छोटी क्लास हो नाइन्थ और फिर बड़ी क्लास हो ट्वेल्थ, जिनमें कि स्पेशल इंग्लिश भी होता है, उनके जो बड़ी क्लास या उसके बाद आप जब कंपटीशन देंगे तो बहुत से जगह पर आपको दो तरह के रीडिंग text देखने को मिलेंगे। एक तो होता है prose और एक पोएम। तो all writings in the world can be divided into two broad categories, prose and poetry. दुनिया में जितनी तरह की राइटिंग्स होती हैं उनको हम दो भागों में कैटेगराइज कर सकते हैं। एक तो होती है prose, दूसरी होती है poetry. तो उन सभी क्लासों में जब पेपर होते हैं Exam में तो आपको prose का Unseen passage भी आता है और पोएम का Unseen passage भी आता है। कुछ क्लासेज में पोएम का नहीं आता है। हम वीडियो जब बना रहे हैं तो हम सभी छात्रों को लेकर के चलते हैं कि इसको सभी तरह के छात्र सुनेंगे और पढ़ेंगे। तो अब हमको ये देखना है, जब दो तरह की, अ, कैटेगरीज होती हैं राइटिंग्स में, so what is the difference between these two forms of writing. ये दो राइटिंग्स की जो फॉर्म्स हैं prose एंड poetry, इनमें क्या अंतर होता है, पहले हम इसके बारे में जान लेते हैं, क्योंकि ये जानना आपको ज़रूरी है। हालाँकि आप जानते हैं कविता, गद्यांश और पद्यांश में क्या अंतर होता है, कविता और जो prose होता है उसमें क्या अंतर होता है, पर फिर भी हम कुछ बारीकी बातें आपको कोशिश करेंगे बताने की। तो पहला डिफरेंस हम एक एक करके एक एक स्लाइड पर डिफरेंस लेते चलेंगे, prose और poetry को कंपैरिजन करते हुए चलेंगे। पहला डिफरेंस आप देखें prose. Most, uh, everyday, uh, writing is in prose form. आपको चाहे आप अखबार पढ़ें, चाहे आप मैगजीन पढ़ें, चाहे अपनी टेक्स्ट बुक पढ़ें, बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं, बहुत सी, जिनमें कि रोज़ इस जो राइटिंग हम देखते हैं जो लिखी हुई रहती है वो prose फॉर्म में रहती है, जिसको हिंदी में गद्यांश बोलते हैं। Poetry, poetry is typically reserved for expressing something special in an artistic way. अब जब हम कविता की बात करते हैं, poetry की बात करते हैं, तो ये आमतौर से रिज-, आमतौर पर ये रिजर्व रहती है किस चीज़ के लिए, जब हम अपनी कोई, अ, आर्टिस्टिक, अ, कलात्मक तरीके से अपने अंदर कोई भावना है, कोई फीलिंग है, स्पेशल कोई चीज़ है, उसको जब हम एक्सप्रेस करते हैं तो ये जैसे कि हमारे अंदर प्यार की भावना आई तो अब हम उस भावना को एक्सप्रेस करने के लिए हमारे मन में से अपने आप कुछ कविताएँ, कुछ शायरी निकलने लगती हैं। जब हमारा स्पेशल मूड होता है तो इस तरह की फीलिंग्स आने लगती हैं। तो ये आपको ये poetry जो है वो इसी के लिए रिजर्व्ड है, इस चीज़ के लिए कि हम फीलिंग्स को अपनी को कैसे आनंदमय तरीके से एक्सप्रेस करें। दूसरा डिफरेंस देखें आप prose में, the language of prose is typically straightforward without much decoration. आपने देखा होगा, कहानी वगैरह पढ़ी होंगी और टेक्स्ट बुक पढ़ी होंगी, तो उनकी जो लैंग्वेज होती है, जो prose की उसकी लैंग्वेज होती है गद्यांश की, वो आमतौर से बिल्कुल सीधे स्ट्रेट फॉरवर्ड होती है, बिना किसी डेकोरेशन के। उसमें कोई डेकोरेशन नहीं दी होती, जैसे डेकोरेशन पोएम में, poetry में दी होती है। poetry में क्या होता है, the language of poetry tends to be more expressive और decorated with comparisons, rhyme and rhythm contributing to a different sound and feel. जो poetry की लैंग्वेज होती है वो ज़्यादा एक्सप्रेसिव होती है, उसमें, अ, उस वो एक तरीके की रास्ता सा रास्ता हमको दिखाती है कि वो क्या कहना चाह रहा है पोइट, उसकी क्या फीलिंग है, और उसको वो थोड़ा किसी दूसरी चीज़ से, जैसे हम सिमिली मेटाफर आपने देखे होंगे, ऐसी चीज़ों का वो, अ, इस्तेमाल करके कंपैरिजन करके भी बताता है, तुलना करके भी बताता है कि, अ, जैसे कोई लड़की सुंदर है तो वो किस तरीके से सुंदर है, उसकी वो तुलना चाँद से करेगा, उसकी आँखों की तुलना झील से करेगा। ये जब जो कंपैरिजन करता है तो ये prose में नहीं होता, ये बातें पोएम में, poetry में आती हैं और उसकी एक स्पेशल राइम होती है, रिदम होती है, एक टून होती है, एक लय ताल होती है। ये आपने poetry को पढ़ते समय देखा होगा। तो ये साउंड और फील जो आता है, टून जो आती है, उसका बड़ा ही इम्पोर्टेंट रोल होता है poetry में, जो कि prose में नहीं होता। prose में पूरी तरीके से हम स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करते हैं बिना डेकोरेशन के। तीसरा अंतर देखें आप prose और poetry में। prose जो होगा, ideas are contained in sentences that are arranged into paragraphs. ठीक है, prose जो भी होगा, स्टोरी हो या टेक्स्ट बुक का कोई लेसन हो, जो भी होगा, उसमें जो आइडियाज होंगे, जो भी बातें कही गई होंगी, विचार बताए गए होंगे, वो सेंटेंसेस में होते हैं जो कि एक पैराग्राफ में अरेंज किए जाते हैं। किसी Unseen में दो या तीन या इससे ज़्यादा पैराग्राफ होते हैं। आपने लेसन स्टोरी में देखा होगा सात आठ, आठ दस पैराग्राफ होते हैं, सेंटेंसेस के द्वारा वो पैराग्राफ बनते हैं। तो ये गद्यांश या prose की विशेषता होती है। जबकि poetry में क्या होता है, ideas are contained in lines.
जो आइडियाज़ हैं वो लाइनों में कंटेंट रहते हैं। That may or may not be sentences, जो कि कोई सेंटेंस हो भी सकता है और सेंटेंस नहीं भी हो सकता है। आप जानते हैं कि poetry जब कोई लिखता है कभी तो वो ज़्यादा पार्ट्स ऑफ स्पीच का तो ध्यान रखता नहीं, सेंटेंसेस का स्ट्रक्चर का ध्यान नहीं रखता, वर्ब नाउन स्पेलिंग भी कभी-कभी पुरानी ट्रेडिशनल लिटरेचर में तो स्पेलिंग ही ऐसी होती थी जिनके, जिनके आज बदल गए हैं रूप। तो lines are arrange in stanzas, वो जो है prose में पैराग्राफ में होती हैं सेंटेंसेस, और poetry में जो लाइन होती हैं वो स्टेंजाज में। स्टेंजा किसी पोएम में आपने देखा होगा दो स्टेंजा होते हैं। स्टेंजा यानी कि एक पैराग्राफ टाइप का ही मतलब होता है जिसमें चार लाइन, छः लाइन, आठ लाइन, दो लाइन, इस तरह के स्टेंजा होते हैं। तो वो poetry की लाइनें स्टेंजा में अरेंज होती हैं। तो ये एक सेंटेंसेस की फॉर्मेशन का अंतर है। चौथा डिफरेंस क्या है? Prose, there are no line breaks, sentences run to the right margin. कोई लाइन ब्रेक नहीं होता prose में। फुल स्टॉप हुआ दूसरी लाइन शुरू हो जाती है, फुल स्टॉप हुआ तीसरी लाइन शुरू हो जाती है, पैराग्राफ चेंज हो जाता है। और ये सेंटेंसेस जो है वो बिल्कुल right left to right margin बिल्कुल बना करके चलते हैं। जैसे पोइम में आप देखते हैं बिल्कुल सेंटर में लाइनें आती हैं कभी-कभी, तो कोई राइट या लेफ्ट का मार्जिन नहीं होता। तो ये prose में होता है। और poetry में poetry uses line breaks for various reasons. Poetry में लाइन ब्रेक होते हैं, कई कारणों से हो सकते हैं वो, जैसे to follow a formatted rhythm और टू एम्फेसाइज एन आइडिया। यदि वो कोई एक निश्चित फॉर्मेट, अ, में poetry है जो कि हम देखते हैं, उसका जो स्ट्रक्चर होता है राइम और रिदम का, या फिर किसी आइडिया में उसमें एम्फेसाइज किया गया है तो उसको फॉलो करती है poetry। Lines can run extremely long और be as short as one word और लेटर। उसकी जो लाइन है वो लंबी भी हो सकती है और छोटी भी हो सकती है, और इतनी छोटी हो सकती है कि मात्र एक वर्ड, एक शब्द से ही एक लाइन बन जाए, एक अक्षर से एक लाइन बन जाए, ए बी इन्हीं को लेकर के एक लाइन बन जाए। तो poetry ये होती है। तो एक ये अंतर हुआ। अगला डिफरेंस देखें prose और poetry में। Prose, the first word of each sentence is capitalised. आपने देखा होगा टीचर अक्सर आपको ये बताते हैं कि भैया लाइन लिखो तो उसका फर्स्ट लेटर कैपिटल लिखना है। तो पहला शब्द का पहला अक्षर जो होता है वो सेंटेंस का वो भी कैपिटलाइज्ड होता है। ये prose की विशेषता होती है। Poetry में traditionally the first letter of every line is capitalised. जो पुरानी परंपरागत कविताएँ होती थी, जो पुराने राइटर लिखते थे, इंग्लिश राइटर, उनमें ये फॉलो होता था नियम।
But many modern poets choose not to follow this rule strictly. परंतु आजकल के आधुनिक जो कवि हैं उनकी आप पोइट्री देख सकते हैं तो उनमें इस तरह ये रूल कैपिटलाइज्ड वाला फॉलो नहीं करते हैं। अगला जो डिफरेंस है वो देखें prose में क्या होता है। Prose looks like large blocks of words. Prose बहुत से वर्ड से मिलकर के एक ब्लॉक, एक फ्रेज टाइप में चलती है। Poetry, the shape of poetry can vary depending on line length and the intent of the poet. Poetry की जो लाइनें हैं, जो उसका शेप है, आकार, वो इस बात पर निर्भर करता है कि उसकी लाइन की, अ, लेंथ कितनी है और कवि की क्या कहने का उसका इरादा है, क्या कहना चाहता है, इस पर डिपेंड करती हैं। तो ये आपने देखा कितना क्या डिफरेंस होता है prose और poetry में, क्योंकि जब prose unseen आप पढ़ेंगे या prose की टेक्स्ट पढ़ेंगे तब आपकी एक अलग इन बातों को जानकारी आपको होनी चाहिए, और जब poetry पढ़ते हैं तो उसकी एक कुछ अलग बातें होती हैं। अब नोट करने वाली बात जो हम बता रहे हैं, we need to comprehend both the forms of writing. ठीक है, हमको दोनों तरह की राइटिंग को समझने की आवश्यकता है। The comprehension of prose is not same as the comprehension of poetry. ठीक है, prose का जो समझना है, जब unseen passage आती है prose में, या स्टोरी है कोई या टेक्स्ट बुक है, तो उसका जो समझना है वो अलग होता है, वो poetry की तरह सेम नहीं होता, poetry का एक अलग होता है। We must know the characteristics of both prose and poetry for better comprehension. अब हमको यदि prose और poetry को जिनको विशेषताएं हैं वो हमको, अ, सम-, पता होना चाहिए। यदि हम अच्छे से कॉम्प्रिहेंशन करना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, तो हमको पता होना चाहिए। अब हम आपको इन्हीं बातों पर, अ, डिस्कस करेंगे। तो जब भी आप सॉल्व करें, unseen passage को सॉल्व करें, तो कुछ स्किल की आवश्यकता होती है। जैसे मैंने आपको बता दिया है पहले कि रीडिंग स्पीड, आपकी स्पीड आपको बढ़ाना है। एनालाइजिंग क्वेश्चंस, जो क्वेश्चन उसमें पूछे गए unseen में उनको आप पढ़ें, उनको एनालाइज करें, विश्लेषण करें कि वो किस तरह के क्वेश्चन हैं, यस नो वाले हैं, डब्ल्यू एच वाले हैं, आंसर किस तरह का रहेगा। स्कैनिंग फॉर इंफॉर्मेशन, उस unseen की जो इन्फॉर्मेशन है, जो सूचना है, वो आपको स्कैन करनी है। स्कैन माने बारीकी से देखना है कि वो क्या आइडिया बता रही है। एलिमिनेटिंग ऑप्शंस, आपको उसके जो ऑप्शंस हैं ऑब्जेक्टिव के, एमसीक्यू जो क्वेश्चन आते हैं उनको आपको देखना है। Knowledge of parts of speech to solve vocabulary based questions, आपको बताया कि उसमें वोकेबलरी वाले synonyms, antonyms, one word substitution, vocabulary type के, अ, पार्ट्स ऑफ स्पीच के भी आते हैं। जैसे नाउन वर्ड है उसको एडजेक्टिव बदलो, एडजेक्टिव को एडवर्ब, नाउन, ये जो आते हैं आपस में ट्रांसफॉर्मेशन करने के लिए, तो आपको पार्ट्स ऑफ स्पीच की नॉलेज भी होना चाहिए, तभी आप उस Unseen के वोकेबलरी बेस्ड जो क्वेश्चंस हैं उनको आप सॉल्व कर पाएंगे। तो ऐसा ना समझें कि वो कोई बड़ी क्लास का है, ट्वेल्थ का, कुछ बच्चे कहते हैं कि सर अब क्या हमको पार्ट्स ऑफ स्पीच सीखना पड़ेगा, ऐसा नहीं है। ये पार्ट्स ऑफ स्पीच इंग्लिश का बेसिक है। यदि आपको लगता है कि आपकी अंग्रेजी कमज़ोर है तो आप मान के चलें कि आपका पार्ट्स ऑफ स्पीच का नॉलेज भी कमज़ोर है। तो आप हमारा पार्ट्स ऑफ स्पीच का वीडियो ज़रूर देख लें, जिससे आपको पार्ट्स ऑफ स्पीच के बारे में कुछ बेसिक नॉलेज मिल जाए। तो जब भी आप Unseen passage करें तो पार्ट्स ऑफ स्पीच का ज़रूर ख्याल रखें। तो ये कुछ बातें, सब कुछ स्किल्स हैं जो Unseen passage solve करते समय हमको ज़रूरत पड़ती हैं, इनको आप डेवलप करें। अब हम आते हैं prose और poetry, जिसकी हम बात कर रहे थे। दो राइटिंग फॉर्म्स जो हैं उसमें हम पहले poetry की बात करते हैं। Poetry, how to find type of poem, जो भी पोएम या poetry दी है उसका प्रकार कैसा है, इस तरह यदि पोएम passage आया है तो हम कैसे उसको करते हैं। अब इसको बताने से पहले हम कुछ बात ये कर लेते हैं कि आपकी क्लासरूम में जब आप होते हैं तो क्लासरूम में आपके सर या मैडम ने poetry को कैसे आपको पढ़ाया होगा। यदि आपने नहीं पढ़ा है उस तरीके से तो आप उस तरीके से पढ़ना शुरू कर दें। आप क्लास में जब हम होते हैं तो कुछ स्टेप्स poetry पढ़ते समय पर ध्यान रखनी चाहिए। जैसे कि जो टीचर है जब भी poetry पढ़ाएगा तो वो आपको निश्चित निश्चित तौर से ये बताएगा कि उस poetry का कल्चरल, सोशल, ज्योग्राफिकल बैकग्राउंड क्या है, जिससे कि लोग, जिससे कि आप लोग मोटिवेट होते हैं। वो बताता है कि उस पोएम के पीछे उसका सांस्कृतिक, जैसे इन द कंट्री पोएम है और कई प्रकार की आपकी क्लासेस में पोएम है, तो उनका सोशल ज्योग्राफिकल बैकग्राउंड क्या है, वहाँ पर कोई नेचुरल सीनरी बताई है क्या, या किसी गरीब अमीर का कोई चित्रण किया है क्या, या कोई कल्चरल सांस्कृतिक बात की है क्या। तो ये टीचर आपके बताते हैं जब पोएम को वो पढ़ाते हैं। वो उस पोएम की तुलना किसी दूसरी पोएम से करके भी आपको बता सकते हैं, और इसके लिए वो मदर टंग का, आपकी जो है मदर टंग हिंदी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे इंग्लिश में कोई पोएम है तो वो बेटर आप कैसे समझ सकते हैं, इसके लिए टीचर आपका ये बता सकता है किसी हिंदी कविता से तुलना करके कि देखिए हिंदी में वो चीज़ ऐसे बताई है, तो इस तरीके से आप इस पोएम को समझें। आपने इंग्लिश की poetry जब पढ़ी होगी क्लास में तो टीचर अक्सर आपको हिंदी में मदर टंग में बात करते हैं। मदर टंग में इसलिए बात करते हैं ताकि आप बेटर तरीके से समझ सकें वो जो पोएम में poetry में बात की गई है। और फिर आपने और क्लास में क्या-क्या देखा है, कुछ नए शब्द आपको बताए जाते हैं उस पोएम में जो आते हैं, जो कि उस पोएम का कॉम्प्रिहेंशन, जब भी हम पोएम का Unseen passage करेंगे पेपर में या प्रैक्टिस जब हम करेंगे तो उसके लिए बहुत ही आवश्यक चीज़ है कि कुछ नए शब्द आप सीखें।
फिर टीचर आपका क्या करता है, उस पोएम को आपसे पढ़वाता है, दो या तीन बार पढ़वाता है। और पढ़वाते समय पर वो क्या बोलते हैं, कुछ शब्द आपने देखे होंगे कि भैया प्रॉपर स्ट्रेस का इस्तेमाल करो, पॉज का इस्तेमाल करो, जहाँ भी पॉज की ज़रूरत है, रुकने की ज़रूरत है थोड़ा रुको, स्ट्रेस की ज़रूरत है, जोर देने की ज़रूरत है शब्द पर, वर्ड पर, तो वो करो। Expression to convey its sense and rhythm, ताकि आप उसका जो सेंस है poetry का, उसकी जो रिदम है उसको आप अच्छे से समझ सकें। तो जब शिक्षक आपको ये बातें बताता है तो आप ध्यानपूर्वक वैसा करें और टीचर इसके बाद में फिर खुद भी उस पोएम को पढ़ता है, किताब बंद करके भी पढ़ सकता है, आप भी इस किताब को बंद करके उस पोएम को रिवाइज कर सकते हैं। तो ये प्रैक्टिस आपको ज़रूर करना चाहिए ताकि आपकी एक पोएम की कॉम्प्रिहेंशन, समझने की क्षमता बढ़े। और poetry पढ़ाते समय टीचर आपसे कुछ जनरल क्वेश्चंस भी करते होंगे जो कि उस पोएम के बारे में, अ, होता है, वो भी आप ध्यान रखें। टीचर जब भी आपके सामने कविता को साइलेंटली, अ, पढ़ने के लिए आपको कहता है कि आप साइलेंटली पढ़ें और उसके जो वर्ड्स हैं वो क्या एक्सप्रेशन दे रहे हैं उनको आप समझें, तो आप ऐसा ज़रूर करें। टीचर आपको पोएम को समझाने में बहुत मदद करते हैं, छोटे-छोटे सिंपल क्वेश्चन पूछ करके। और शिक्षक जो टीचर हैं वो आपसे पोएम कभी-कभी साइलेंटली पढ़ने को कहते हैं और फिर अलाउड भी पढ़ी जाती है। अलाउड पढ़ते हैं तो इससे क्या होता है, जो और स्टूडेंट हैं उनको पता लगता है कि प्रॉपर वर्ड का प्रोनाउंसिएशन क्या है, उसकी राइम रिदम क्या है, ये चीज़ें पता लगती हैं, इसलिए उसको अलाउड रीडिंग कहते हैं। कोरल रीडिंग भी कभी-कभी की जाती है, जैसे आपने देखा हो राष्ट्रगान की बात करें हम, जनगण मन, तीन चार लोग मिलकर के गाते हैं तो और भी अच्छा लगता है, वंदे मातरम और भी अच्छा लगता है। इसी तरीके से, अ, जो इंग्लिश पोएम है, यदि क्लास आपकी छोटी है, प-, दस बीस बच्चों की है, तो उसमें और अच्छे से ये बात हो सकती है। थोड़ी बड़ी क्लास हो तो उसमें सिंगल इंडिविजुअल रीडिंग ज़्यादा अच्छी होती है। तो आपको उस पोएम के थॉट की तरफ ध्यान देना है, उस पोएम में इमेजरी, इमेजिनेशन क्या की गई है उस पर ध्यान देना है। तो ये पोएम का आपको ये विशेष बातें ध्यान रखना है, क्योंकि पोएम जो है वो अपने अंदर, हमारे अंदर इंथुजियाज्म, अ, उत्साह लाती है और उस, उस पोएम का उद्देश्य होता है कि उसको पढ़ करके हमारे अंदर इंथुजियाज्म आना चाहिए। तो आप उस पोएम को पढ़ करके अपने अंदर इंथुजियाज्म लाने की कोशिश करें। तो अब कैसे पहचानेंगे हम उस पोएम को? तो आप देखिए स्लाइड पर, words like sad, happy, death, born, silent, light, darkness, ये शब्द आपने देखे होंगे। सैड यानी कि वो पोएम क्या बता रही है, सैड फीलिंग बता रही है, हैप्पी फीलिंग बता रही है, या किसी की मृत्यु हो गई है, कोई बॉर्न हुआ है, या साइलेंट, अ, एटमॉस्फेयर है, या वहाँ पर लाइट है, या डार्कनेस है, ये शोज करती है। Whether the poem is of happiness, sadness और नेशनलिज्म। कोई कविता हैप्पीनेस के बारे में है, सैडनेस के बारे में है, या नेशनलिज्म राष्ट्रीयता के बारे में है, ये फीलिंग आपको समझना है उनके शब्दों को देख करके, तभी आप उस पोएम को समझ पाएंगे। दूसरा, try to get the feeling of the poem as much as possible. उस पोएम की फीलिंग को आप जितना संभव हो सके उतना समझने का प्रयास करें। फिर अगली बात क्या होती है, poetry is evocative. Poetry की विशेषता होती है कि पोइट्री में क्या होता है, आह्वान होता है, पुकार होती है। जैसे बहुत सी पोएम है, जैसे ट्वेल्थ में पोएम है teach me to listen Lord, ईश्वर मुझे सुनना सिखाओ। और टेंथ में है light the lamp of thy love, ठीक है ना। तो इनमें क्या है, इवोकेटिव है, यानी कि कुछ आह्वान है, भगवान से हम कुछ इवोकेट कर रहे हैं। तो, अ, पोइट्री जो है it typically provokes in the reader an intense emotion as joy, sorrow, anger, catharsis, love, etc. कभी जो पोएम है वो पढ़ने वाले के अंदर इंटेंस इमोशन लाती है, तीव्र भावनाएं लाती हैं, और वो इमोशन जॉय की हो सकती हैं, सॉरो की हो सकती हैं, एंगर गुस्से की हो सकती हैं, कैथार्सिस हो सकती हैं भावना जो मौलिक भावना होती है, लव प्यार की भावना हो सकती है। तो और पोइट्री क्या बताती है, poetry has the ability to give revelation, insight and further understanding of elemental truth and beauty. Poetry जो है उसके अंदर क्षमता होती है कि वो एक प्रकटीकरण करती है, किसी बात का जो अंदर भावना है उसको वो रिविले-, रिविलाइज करती है, रिविलेशन उसका होता है उसमें। जैसे कि हम, अ, वर्ड्सवर्थ की मुझे पोइट्री की डेफिनेशन याद आती है, a poetry is an spontaneous overflow of powerful feeling. जब किसी अंदर के, किसी व्यक्ति के अंदर भावनाएं भर जाती हैं किसी चीज़ के लिए, तो वो फिर जब निकलती हैं तो वो कविता के रूप में निकलती हैं। यानी किसी व्यक्ति का, अ, किसी का भी यदि मन, अ, प्यार से विभोर हो रहा है, उसके अंदर बहुत सी लव की फीलिंग्स आ चुकी हैं, तो फिर वो शायरी और कविताएं उसके मुंह से अपने आप निकलने लगती हैं। तो इसी को कहते हैं पोइट्री का रिवोल्यूशन करना, इनसाइट की चीज़ें बाहर निकलने लगती हैं। जैसे कि लाइक कीट्स, कीट्स एक बहुत बड़े लिटरेचर के राइटर पोइट हुए हैं, उन्होंने बोला है beauty is truth, truth beauty, सुंदरता ही सच है, सच सुंदरता। That is all you know on earth and all you need to know, ये सबको धरती पर जानने की जरूरत है। तो poetry has the ability to give revelation, insight and further understanding of elemental truth and beauty. जो मौलिक एलिमेंटल सच्चाई होती है, सुंदरता होती है, उसको कविता प्रकट करती है। जैसे कि ये आपके सामने एक पोएम है, ये पोएम इन्वोकेशन पोएम है, ट्वेल्थ के स्पेशल इंग्लिश का लेसन फर्स्ट है, पोएम है। तो उसमें इन्वोकेशन, उसमें इन्वोक किया गया है ईश्वर को कि ईश्वर क्या करे। तो ये इस तरह की पोएम हम इसमें देख सकते हैं। तो इसमें दो स्टेंजा हैं, स्टेंजा के रूप में ये पोएमें रहती हैं। इस तरीके से आप पोएम में जो विशेषताएं बताई उनको समझें। और क्या विशेषता होती है? इकोनॉमी ऑफ लैंग्वेज, ये शब्द कम होते हैं। आपने देखा prose में बहुत वर्ड होते हैं, पोइट्री में बहुत कम शब्द होते हैं। तो पोएम जो होता है, पोएट जो होता है वो थोड़ा कंजूस टाइप का होता है और, अ, अनरिलेटिंगली क्रिटिकल वो होता है। थोड़ा इस मामले में शब्दों का इस्तेमाल करने में वो थोड़ा कठोर हो जाता है, ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करता। हमको यदि कॉम्प्रिहेंशन करना है पोएम का तो बड़े अच्छे से उसको समझना पड़ेगा। तो उसकी जो वर्डिंग है वो इमोवेटिव क्वालिटीज़ होती हैं, उसमें भावपूर्ण होती हैं। अब आपने कई प्रकार के पढ़े होंगे poetry, several forms of poems such as elegies, epics, ballads, couplets, sonnets and free verse are available to the poet for expressing himself. कवि किस प्रकार से अलग-अलग प्रकार की कविताओं में, पोइट्री में अपने फीलिंग्स को व्यक्त करता है। जैसे एलेजीज जो होती हैं वो दुख वाला गीत होती हैं, एपिक्स महाकाव्य होता है, बैलेड्स पुरानी कहानियाँ स्टोरी लाई दी, ला, ला दी जाती हैं, जैसे कि भगत सिंह की स्टोरी में है तो आप भग-, उसमें देख सकते हो कि उसकी स्टोरीज बैलेड्स में आती हैं। कपलेट्स होते हैं, सोनेट्स होते हैं, फ्री वर्स होती हैं। तो कई प्रकार से कवि अपनी एक्सप्रेशंस को बताता है। तो ये हुई आपकी various poetic devices of the poem. और क्या विशेषताएं होती हैं? Poets take liberties to skip some elements of grammar but without ever losing the important aspects of their message. कभी ये एक विशेषता होती है कि वो ग्रामर का ध्यान नहीं देता, वो थोड़ा सा शब्दों को खा जाता है, ग्रामर का रूल याद नहीं रखता, परंतु एक चीज़ जरूर है, वो जो मैसेज देना चाहता है उस महत्वपूर्ण मैसेज को वो जरूर खोता नहीं है, उसके बिना खोए वो ग्रामर के रूल तोड़ते हुए भी कभी अपनी बात को रख देता है। और क्या करते हैं कविता में? Identify various poetic devices from the unseen poem. जब पोएम की अनसीन होती है उसमें कई प्रकार की जो आपको अभी मैंने पोइटिक डिवाइसेस, अ, जो होती हैं आपने देखा होगा, जो मीटर्स वगैरह होते हैं, जो लिटरिकल, लिटरल वर्ड्स होते हैं उसके कुछ, उनका यूज उसमें होता है। आयम्बिक मीटर, पेंटामीटर, ये सब जो होती हैं। अगला जो आखिरी है, जब आप पोएम का कॉम्प्रिहेंशन करने जा रहे हो Unseen passage poetry का, तो guess the meaning of the poem, आप उस पोएम का अर्थ अनुमान करें, गैस करें, and the occasion which might have influenced writing the poet, और जिस किस अवसर पर वो कवि प्रभावित हुआ उस कविता को लिखने के लिए, ये बात भी होना चाहिए। जैसे कि विलियम वर्ड्सवर्थ हैं, नेचर पोइट हैं, उनकी आप मैक्सिमम पोइट्री देखें तो वो हमेशा नेचर में, पहाड़ों में, जंगलों में घूमते रहते हैं, पक्षियों के पीछे घूमते रहते हैं, कुछ ना कुछ ढूंढते रहते हैं प्रकृति में।
तो उनका जो है उन पर प्रकृति का बड़ा ही इन्फ्लुएंस है। ऐसे हर राइटर का जो इन्फ्लुएंस होता है वो उस कविता में दिखता है, तो वो आपको पहचानना है जिससे कि आप उस पोइम का बैकग्राउंड समझ सकें। इसमें बहुत मदद मिलती है आप उस पोइट्री की कॉम्प्रिहेंशन करने में। अब हम prose passage की बात करें जो Unseen passage होती है। Prose is a form of language that has no formal metrical structure like poem. अब prose में बात क्या होती है कि कोई इसमें, अ, मेट्रिकल स्ट्रक्चर जो पोइम में होता है उस तरह का आयम्बिक मीटर, पेंटामीटर, ये सब जरूरत नहीं होती इस तरह की लैंग्वेज की। दूसरा, prose में क्या होता है, नेचुरल फ्लो ऑफ स्पीच, अ, उसमें स्पीच जो भी वो कह रहा है उसका एक नेचुरल फ्लो होता है, उसमें पॉज नहीं होता। एंड ऑर्डिनरी ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर, अ, उसमें ग्रामर स्ट्रक्चर का उपयोग होता है सामान्यतः, रादर देन रिदमिक स्ट्रक्चर। जो पोएम में रिदमिक स्ट्रक्चर होता है उसका उसमें नहीं होता है, जैसा कि such as in the case of traditional poetry, जो हमारी पुरानी परंपरागत कविताएँ हैं आप देखेंगे तो वो चीज़ फॉलो नहीं होती। अब forms of prose, आप जानते हैं कितने प्रकार के prose होते हैं। एक तो होते हैं फिक्शनल, एक होते हैं नॉन फिक्शनल। तो, अ, फिक्शनल जिनमें कि इमेज कल्पना की जाती है, हम आपको बता रहे हैं। जैसे फिक्शनल जो है इसके अंदर क्या आती हैं, शॉर्ट स्टोरी, छोटी-छोटी कहानियाँ होती हैं, नोवेल होते हैं, उपन्यास होते हैं, ये फिक्शनल के अंतर्गत आते हैं। नॉन फिक्शनल क्या होते हैं, नॉन फिक्शनल जिनमें कि कहा, कथा कहानियाँ नहीं होती, ये नॉन फिक्शनल होते हैं। जैसे लेटर, ट्रेवलॉग यानी यात्रा विवरण कोई बता रहा है ट्रेवलॉग, वो ऐसे निबंध, डायरी एंट्री, स्पीच भाषण जो होता है वो, बायोग्राफी और ऑटोबायोग्राफी, ये सभी नॉन fictional prose के रूप होते हैं। तो prose दो प्रकार का हो गया, एक तो फिक-, फिक्शनल और एक नॉन फिक्शनल। दूसरी बात वेराइटीज ऑफ prose, prose की वेराइटीज, आप Unseen passage हम इसमें ये बात कर रहे हैं। Types of prose passage, किस किस प्रकार के Unseen passage आपके लिए आते हैं। बड़ी क्लासेस में इलेवन ट्वेल्थ में आते हैं, उसके बाद आपको कंपटीशन में Unseen passage को फेस करना है। तो पांच प्रकार के passage आपको देखने को मिलेंगे Unseen passage। एक Descriptive passage, दूसरा narrative passage, तीसरा Expository passage, फिर argumentative passage और persuasive passage। ठीक है, अब थोड़ा-थोड़ा हम इनके बारे में जान लेते हैं। Descriptive passage वर्णनात्मक होते हैं, जिनमें कि कोई चीज़ का वर्णन किया जाता है। तो इसके बारे में छोटी सी बात जो आपको लिख दी है वो आप देख लें स्क्रीन पर। ये Descriptive मैसेज, मैसेज लिख दिया है, सॉरी ये passage है, इसको आप सुधार लें, passage है। A descriptive passage is a text where the reader pictures what is described by the writer. इसमें वर्णन किया जाता है, जो लेखक ने लिखा है, लेखक ने वर्णन किया है, वो उसकी पिक्चर रीडर के दिमाग में बैठ जाए, ये होता है Descriptive passage।
Description is used to create a vivid impression of a person, place, object और इवेंट। Description किसी को क्यों दिया जाता है? जैसे कि आपने देखा होगा सगाई वगैरह की बात होती है तो जरा बताओ यार कि वो लड़की कैसी दिखती है, उसको उसकी लंबाई इतनी है, उसका आंखें ऐसी हैं और ये वो, मतलब जो जो डिस्क्रिप्शन बताते हैं तो उसमें बोलने वाला पूरा डिस्क्रिप्शन बताता है और इस तरीके से बताता है कि वो सामने वाला जो है, सुनने वाला या जो उसने कोई Unseen है तो उसमें जो कह रहे हैं बात वो बिल्कुल विविड होती है, एक जीवंत होती है। कोई व्यक्ति, स्थान या वस्तु को उस, उसका इंप्रेशन बिल्कुल विविड कर दिया जाता है, तो माइंड में एक क्रिएशन बन जाती है तो उस वर्णन डिस्क्रिप्टिव को सुन करके। तो ये ऐसे passage होते हैं। दूसरा आप देखें narrative passage, कथात्मक, जिनमें कि स्टोरीज होती हैं। A narrative unseen passage entertains, instructs और informs readers by telling a story. Narrative passage में क्या होता है, कहानी के द्वारा जो पाठक है, जो पढ़ने वाला है, जो आप लोग हैं जो पढ़ेंगे Unseen को, उनको मनोरंजन भी मिलता है क्योंकि उसमें कहानी है, कुछ शिक्षात्मक बात, इंस्ट्रक्शन वाली बात हो सकती है और कुछ इन्फॉर्मेशन भी हो सकती है इस तरह के passage में। दूसरा, the basic purpose of narrative is to entertain, to gain and hold readers interest. इस तरह के passage का, narrative passage का उद्देश्य होता है कि जो भी उसको पढ़ रहा है वो उसका, उससे वो मनोरंजन, इंटरटेन करे और उस जो पढ़ रहा है रीडर जो है उसका इंटरेस्ट इतना हो जाए कि पकड़ में, पकड़ वो जो Unseen passage है वो पकड़ बना ले उसके ऊपर। तो ये नैरेटिव होता है क्योंकि उसमें कुछ स्टोरी होती है। Narrative passage deal with imaginary और रियल वर्ल्ड। अब narrative passage imaginary भी हो सकते हैं, फिक्शनल भी हो सकते हैं और नॉन फिक्शनल भी हो सकते हैं, रियल वर्ल्ड वाले भी हो सकते हैं। तो फिक्शनल और नॉन फिक्शनल दोनों तरीके के हो सकते हैं। फिक्शनल में कौन सी आती पता है आपको? फेरी टेल्स, परी, परी की कहानियाँ, नॉवेल्स, उपन्यास, साइंस फिक्शन कोई हो सकता है, वैज्ञानिक फिक्शन, जैसे कि आपने पिक्चरें देखी हैं धूम थ्री या धूम थ्री, आजकल पिक्चरों में तो ये बहुत कुछ बताते हैं। हॉरर हो सकता है, एडवेंचर स्टोरीज हो सकती हैं, फेबल्स, माइथ्स, लीजेंड्स, पुराने हीरो जो होते हैं वो कहाँ कथा कहानियाँ जो पिक्चरें होती हैं, ये सब फिक्शनल होती हैं। नॉन फिक्शनल होती हैं जिनमें कि जैसे आर्टिकल्स लिखा अखबार का, कोई न्यूज़पेपर रिपोर्ट है, कोई हिस्टोरिकल राइटिंग है, ऐतिहासिक, ये सब नॉन फिक्शनल होती हैं। तो ये narrative passage में आती हैं। The writer may use descriptive language to create images in the reader's mind and enhance the story. अब जो राइटर है वो क्या करता है, उस कहानी का को उस रीडर के दिमाग में बिठाने के लिए, उसमें इमेज को क्रिएट करने के लिए इस डिस्क्रिप्टिव लैंग्वेज का वो उपयोग करता है। कहानी है पर उसकी लैंग्वेज कैसी लेता है वो डिस्क्रिप्टिव, तो ये डिस्क्रिप्टिव होते हैं। अगला Expository passage होते हैं जिनमें कि रचनात्मक विवेचनात्मकता कुछ होती है। जैसे कि आपने देखा हो, तो पहले देख ले क्या होती है। An expository passage are mostly used to write structures, characterizes experiences, experiences, facts, situations and actions of abstract और रियल एलिमेंट्स। तो ये रचनात्मक विवेचनात्मक होते हैं। इस तरह के passage में स्ट्रक्चर का उपयोग किया जाता है और उनमें कुछ एक्सपीरियंस अनुभवों की बात की जाती है, कुछ फैक्ट तथ्य की बात की जाती है, कुछ सिचुएशन या एक्शंस की बात की जाती है जो एब्स्ट्रैक्ट हो सकती हैं, कुछ रियल एलिमेंट्स हो सकते हैं। जैसे कि एग्जांपल के तौर पर जो रिपोर्ट्स हैं, लेटर्स हैं, एसेज निबंध हैं, आर्टिकल्स हैं, न्यूज़ रिपोर्ट्स हैं, एकेडमिक और साइंटिफिक टेक्स्ट बुक हो सकती हैं, जैसे student guide, scientific report, scientific journal जो मैगजीन वगैरह आती हैं, इंसाइक्लोपीडिया आर्टिकल्स, ये होते हैं। अब इनमें एक थोड़ी सी एक नेगेटिव पॉइंट ये भी लगता है कभी-कभी कि ये लंबे और उबाऊ होते हैं, परंतु इनमें खुलासा करने वाली चीज़ होती है। अगर ध्यान से देखें तो कुछ ना कुछ खुलासा इनमें होता है, चाहे वो साइंटिफिक हो या कुछ भी हो। तो जैसे कि राम मोहन राय के जो गद्य हुआ करते थे, हिंदी में बात करें तो वो हिंदू धर्म और वेदांत के मूल तत्वों की व्याख्या करते थे, तो लोग बाग पढ़ते पढ़ते बोर हो जाते थे। तो इस तरह के जो होते हैं वो इंसाइक्लोपीडिया और भी मल्टी डोमेन इंफॉर्मेशन टेक्स्ट जो होते हैं, विकी विकीपीडिया जो होते हैं आर्टिकल्स, वो एक्सपोजिटरी में आते हैं। फिर होते हैं argumentative passage, तार्किक, जिनमें कुछ लॉजिकल होता है। तो an argumentative argumentative passage discusses a subject और a problem, often with no obvious solutions. ये ऐसे passage होते हैं जिनमें कि इस विषय पर या ऐसी एक समस्या पर चर्चा होती है जिसका कोई स्पष्ट हल नहीं होता। The argumentative passage aims to change the reader's beliefs, क्योंकि इसमें तर्क की बात होती है, किसी सब्जेक्ट या प्रॉब्लम की बात होती है, तो इसको इसमें किसी बात को एक डिफरेंट एंगल से कंपेयर करते हुए बात की जाती है। इसमें कुछ कॉन्ट्रास्ट भी होता है, लॉजिकल बातों में विरोधाभास तो होता ही है, और इसमें राइटर जो है वो अपना खुद की ओपिनियंस भी देता है। It refers to the reasons advanced for and against a matter. The writer usually argues with another side to convince the reader to join a certain side. Writer ये कन्विंस करने की कोशिश करता है पढ़ने वाले को कि वो उसकी बात से सहमत हो जाए, उस तर्क दे करके। They often try to persuade their readers that an object, product और idea is in some way better than others. तो वो इस तरीके से बताते हैं कि किसी some way, ये यहाँ पर वी नहीं है, ये आप थोड़ा सुधार लें, ये वे है, some way better than others, कि किसी ना किसी तरीके से दूसरे तरीके से जो वो प्रोडक्ट या आइडिया उसमें बताया गया है, जो वो रीडर को बताना चाहता है, वो और भी अच्छे से इस तरीके से लॉजिकल हो सकता है। तो ये आर्गुमेंटेटिव होते हैं। अब आखिरी जो है हम ये देखें, persuasive passage होते हैं जिनमें कि प्रेरक या प्रभावपूर्णता होती है। इस, इन पैसेज में तरीके से समझाना, समझाते हैं किसी चीज़ को, समझाना बुझाना जो होता है वो इसमें प्रभावपूर्ण तरीके से बातें आती हैं। इसमें जो राइटर है वो विश्वास दिलाता है कोई चीज़ को प्रभावपूर्ण या प्रेरक तरीके से। तो a persuasive passage aims to convince the reader to do something, वो रीडर को कन्विंस करने की कोशिश करता है, उसका ये उद्देश्य होता है। और it is a type of non fiction writing use to convince the reader to agree with the author about an issue. ये इस प्रकार के नॉन फिक्शन राइटिंग होती हैं जिनमें कि वो रीडर को ये एग्री करने के लिए सहमत कर लेता है कि उसका जो इशू है वो सही है। इसमें आर्टिकल्स आते हैं, स्क्रिप्ट्स आती हैं, फॉर ऐसी स्क्रिप्ट जो कि कमर्शियल्स होती हैं, और पॉलिटिकल कैंपेन्स आपने देखे होंगे जो बड़े ही प्रभावपूर्ण होते हैं, हमको प्रभावित कर देते हैं। तो इस तरह की जो बातें होती हैं तो वो persuasive होती हैं। तो ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, उम्मीद करता हूँ बहुत कुछ नॉलेज आपको मिली होगी। अभी हमारा Reading Comprehension खत्म नहीं हुआ है, अगले पार्ट में हम बहुत सी बातें जानेंगे। ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें। लाइक करना बहुत सरल है, ये थंब इंप्रेशन दबाएँ, ये वीडियो लाइक हो जाएगा। लाइक होने से हमको पता लगता है कि आपको वीडियो अच्छे से अच्छे पसंद आ रहे हैं। इस चैनल को ये Subscribe नहीं किया है तो चैनल Subscribe जरूर करें। हमारे मोनो को आप पहचान लें, M.P.english classes YouTube पर आप सर्च कर सकते हैं, आपको फर्स्ट नंबर पर मिलेगा। Subscribe आप करें, Subscribe करने से बहुत फायदे होते हैं। Subscribe करना बहुत सरल है। ये लाल से आपको वीडियो के नीचे दिख रहा होगा, इस लाल को आप touch करेंगे, वीडियो के नीचे देखिए, touch करते ही ये लाल कलर का वाइट कलर में बदल जाएगा इस तरीके से। इसका मतलब चैनल Subscribe हो गया है। बगल में बेल आइकॉन घंटी छपी होगी, उसको दबाएं, तीन ऑप्शन आएंगे, ऑल वाला ऑप्शन आप दबा दें। ऑल के ऑप्शन से मेरे सारे वीडियो आपके मोबाइल पर मेरे बनाते ही, अपलोड करते ही तुरंत आपके मोबाइल पर पहुंच जाएंगे। ये वीडियो देखने के लिए आपका पूरा पूरा धन्यवाद। Thank you.